हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Multi-State Cooperative Societies के बारे में। अब देखिए, यहाँ पे इस टॉपिक के बारे में हम इसीलिए डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि Rajya Sabha से Multi-State Cooperative Societies Amendment Bill 2023 को पास कर दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है ये, Rajya Sabha passes Multi-State Cooperative Societies Amendment Bill 2023। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि एग्जैक्टली इस बिल के अंतर्गत है क्या-क्या और ये Multi-State Cooperative Societies क्या होती हैं, कैसे काम करती हैं, Cooperative Societies क्या है, तो इन सबको हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो देखिए, यहाँ पे जो हमारे देश में Minister of State Cooperation है B.L. Verma जी, उनके द्वारा Multi-State Cooperative Societies Amendment Bill 2023 को Rajya Sabha में पेश किया गया था और फिर उसको यहाँ से पास किया गया और 25 जुलाई 2023 को ही Lok Sabha से ये जो बिल है वो अप्रूव हो चुका था। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए इस बिल का उद्देश्य क्या है। तो इस बिल का यहाँ पे क्या उद्देश्य है कि हमारे देश के अंदर जो Cooperative Societies हैं उनको यहाँ पे मजबूत करना है और उनको किस तरह से यहाँ पे मजबूत करना है, तो उनके अंदर जो फंक्शनिंग है उसको यहाँ पे ट्रांसपेरेंट बनाना है और जो इलेक्शन सिस्टम है Cooperative Societies के अंदर उसको रेगुलर बेसिस पे करना है। इसके अलावा यहाँ पे बहुत जगह पे देखा गया है कि जो Cooperative Societies में इलेक्शन होता है, इलेक्शन की जब हम बात करते हैं तो उसका मतलब क्या होता है कि Cooperative Societies के जो बोर्ड हैं उसके अंदर जो मेंबर की नियुक्ति होती है तो उसमें देखा जाता है कि रिलेटेड पर्सन को अपॉइंट कर दिया जाता है। तो ये जो पूरा बिल है इन सब चीज़ों को प्रोहिबिट करता है। चलिए शुरू करते हैं कि बिल में क्या-क्या है, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं Cooperative Societies क्या होते हैं। देखिए, आपको पता होगा कि अलग-अलग टाइप के बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो Cooperative Society है ये भी एक प्रकार का बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है और इसको यहाँ पे किस लिए फॉर्म किया जाता है, तो इसको इसलिए फॉर्म किया जाता है क्योंकि इसके अंदर के जो मेंबर्स हैं उनको हेल्प किया जा सके। यहाँ पे ये एक ऐसे तरह का बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होता है जो कि मेनली हमारी सोसाइटी का जो वीकर सेक्शन होता है उसके द्वारा फॉर्म किया जाता है, ताकि जो इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्गर सेक्शन है वो इनके ऊपर शोषण ना कर सके। और यहाँ पे देखिए Cooperative Societies में जो मेंबर होते हैं जिसके द्वारा इसको फॉर्म किया जाता है, तो वो यहाँ पे अपनी इच्छा से यहाँ पे जुड़ते हैं और जो भी डिसीजंस वगैरह लिया जाता है, जो भी पॉलिसी वगैरह बनाया जाता है, तो उसमें ये भी पार्टिसिपेट करते हैं, इक्वली पार्टिसिपेट करते हैं और इस पूरे ऑर्गेनाइजेशन को कंट्रोल किया जाता है Cooperative Societies में जो मेंबर होते हैं उनके द्वारा ही। अब देखिए, कोई भी Cooperative Societies लीगल एंटिटी तभी मानी जाएगी जब वो रजिस्टर्ड है Cooperative Societies Act 1912 के अंतर्गत। और यहाँ पे होता क्या है कि Cooperative Society में जो मेंबर्स होते हैं वो अपने, वो यहाँ पे जो कैपिटल है उनसे ही रेज किया जाता है, ठीक है, ये यहाँ पे कहा जा रहा है। और देखिए जो Cooperative Societies है ये आपको हर सेक्टर में ऑलमोस्ट मिल जाएगा, मतलब हर सेक्टर में तो नहीं लेकिन बहुत सारे सेक्टर में आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, जैसे कि रिटेल हो गया, banking, housing, marketing, agriculture, manufacturing, तो इन सब सेक्टर में आपको Cooperative Societies काम करते हुए दिख जाएंगे। अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से ये जो cooperative society हैं ये जिस भी स्टेट बेस्ड होंगे तो उस स्टेट के द्वारा जो है इसको रेगुलेट किया जाएगा, इसके इनकॉर्पोरेशन को, उसके बाद इसको रेगुलेट किया जाएगा और इसका जो वाइंडिंग अप का प्रोसेस होगा ये सारा स्टेट के द्वारा रेगुलेट किया जाएगा। और अगर हम यहाँ पे बात करें कि कुछ फेमस Cooperative Society हमारे देश में कौन-कौन से हैं, तो देखिए Amul के बारे में आपने जाना होगा, तो Amul क्या है, Amul भी एक cooperative society ही है। इसके बाद यहाँ पे Lijjat Papad हो गया, फिर से KRIBHCO, उसके बाद Indian farmers fertiliser cooperative IFFCO, जो कि अब ये जो यहाँ पे Indian farmers fertiliser cooperative है ये one of the largest cooperatives है दुनिया के अंदर। तो ये सब क्या हो गए, ये सब कुछ एग्जाम्पल्स हो गए cooperative society के। अब देखिए यहाँ पे जुलाई 2021 से पहले क्या था कि जो भी cooperative society था उसके लिए अलग से कोई मिनिस्ट्री नहीं थी, लेकिन यहाँ पे जुलाई 2021 में इसके लिए एक अलग से मिनिस्ट्री को फॉर्म किया गया, जिसका नाम क्या रखा गया, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन इसका नाम रखा गया। तो ये मिनिस्ट्री के द्वारा जो भी कोऑपरे-, cooperative movement होता है हमारे देश के अंदर, तो उसको यहाँ पे ये पूरा रेगुलेट करता है, उसके लिए फ्रेमवर्क तैयार करता है, तो ये यहाँ पे कहा जा रहा है। अब देखिए ये तो हमने बात कर ली cooperative society के बारे में। अब यहाँ पे Multi-State Cooperative Societies क्या होते हैं, तो देखिए Multi-State Cooperative Societies ऐसे cooperative societies होते हैं जो किसी एक स्टेट में सिर्फ काम नहीं करते हैं, जो एक से ज़्यादा स्टेट में ऑपरेट करते हैं, तो उनको हम लोग क्या बोलते हैं, Multi-State Cooperative Societies कहते हैं। और ये स्टेट रजिस्ट्रार के पास रजिस्टर्ड नहीं होते हैं, ये सेंट्रल कोऑपरेशन रजिस्ट्रार के पास रजिस्टर्ड होते हैं। और यहाँ पे इनके लिए Multi-State Cooperative Societies Act 2002 है, जिसके तहत इनका फॉर्मेशन होता है, इसके अंतर्गत सारी फंक्शनिंग, ये जो एक्ट है 2002 का, उससे गवर्न किया जाता है। अब देखिए अभी हमारे देश में 1500 से ज़्यादा Multi-State Cooperative Societies हैं और ये यहाँ पे इसमें से ज़्यादातर जो है वो क्रेडिट बेस्ड नेचर के हैं, मतलब कि ज़्यादातर जो cooperative societies हैं वो लोन वगैरह देने का काम करते हैं। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो ये तो बात हो गई Cooperative Societies और यहाँ पे जो Multi-State Cooperative Societies होता है उसके बारे में। अब हम आते हैं इस Bill के ऊपर कि Bill के अंदर क्या-क्या बातें कही गई हैं, इसमें कौन-कौन से की फीचर के बारे में कहा गया है। सबसे पहले तो इस बात को समझिए कि जो ये Multi-State Cooperative Societies Amendment Bill 2023 है, तो ये यहाँ पे दो का जो Multi-State Cooperative Societies Act है उसको ये अमेंड करता है। और यहाँ पे कौन-कौन सी बातें कही गई हैं, तो देखिए सबसे पहले तो ये जो Multi-State Cooperative Societies होते हैं इसमें जो इलेक्शन प्रोसेस होता है, तो अभी कैसा होता है कि अभी यहाँ पे जो बोर्ड का इलेक्शन होता है तो जो एग्जिस्टिंग बोर्ड मेंबर्स रहते हैं उसके द्वारा ही इलेक्शन को कंडक्ट कराया जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बिल में क्या कहा गया है, बिल में कहा गया है कि बोर्ड इलेक्शन के लिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो यहाँ पे Cooperative Election Authority को इस्टेब्लिश करेगी और यही जो अथॉरिटी रहेगी ये यहाँ पे जो बोर्ड का इलेक्शन होगा उसको कंडक्ट कराएगी, उसको सुपरवाइज कराएगी। और यहाँ पे देखिए क्या कहा गया है कि ये जो अथॉरिटी रहेगी इसमें कौन-कौन रहेगा, तो एक चेयरपर्सन हो गया, एक यहाँ पे वाइस चेयरपर्सन हो गया और यहाँ पे तीन मेंबर्स होंगे जिनको कि अपॉइंट किया जाएगा केंद्र सरकार के द्वारा, और केंद्र सरकार यहाँ पे जो सिलेक्शन कमेटी होगी उसके रिकमेंडेशन पे इस अथॉरिटी के अंदर यहाँ पे अपॉइंट करेगी इसको। अब देखिए इसके बाद इस बिल में क्या कहा गया है, तो ये जो बिल है वो यहाँ पे परमिट करता है कि अगर, अ, कुछ स्टेट Cooperative Societies हैं, अलग-अलग स्टेट Cooperative Societies हैं, तो ये यहाँ पे जो Multi-State Cooperative society पहले से काम कर रहा है तो उसमें ये मर्ज हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है कि अलग-अलग स्टेट में वो Cooperative Societies काम कर रहे होंगे, तो अगर उनको मर्ज होना होगा Multi-State Cooperative society में तो उनको पर्टिकुलर स्टेट में जो लॉ होगा उसके हिसाब से करना होगा। और इसके लिए यहाँ पे कहा गया है कि वो जो cooperative society है उसको जनरल मीटिंग में जो टू थर्ड मेंबर्स होंगे उनका अप्रूवल लेना पड़ेगा, ये यहाँ पे कहा जा रहा है, और फिर रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। इसके बाद देखिए ये जो बिल है ये बात करता है cooperative rehabilitation reconstruction and development fund को इस्टेब्लिश करने की। अब ये जो फंड है इसको इसलिए इस्टेब्लिश किया जाएगा ताकि जो Multi-State Cooperative Societies हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो गए हैं तो उसके रिवाइवल के लिए इस फंड को यहाँ पे इस्टेब्लिश किया जाएगा। और यहाँ पे ये जो फंड है इसके अंतर्गत पैसा कहाँ से आएगा, तो वैसे Multi-State Cooperative Societies जिनका पिछले तीन साल में प्रॉफिट शो हुआ है, प्रॉफिट उन्होंने अर्न किया है, तो यहाँ पे उनके द्वारा ये जो फंड है इसमें फाइनेंसिंग की जाएगी। वो यहाँ पे क्या करेंगे, इस फंड के अंदर पैसा देंगे। अब वो कितना डिपॉजिट करेंगे तो इसको ध्यान से समझिए। यहाँ पे कहा गया है कि वन करोड़ रुपीस या फिर इनका जो नेट प्रॉफिट होगा उसका वन परसेंट, दोनों में से जो कम होगा उतना पैसा ये इस फंड के अंदर डिपॉजिट करेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है, बिल में कहा गया है कि केंद्र सरकार एक या फिर एक से ज़्यादा कोऑपरेटिव ऑम्बुड्समैन को यहाँ पे अपॉइंट करेगी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन के हिसाब से। अब ये ऑम्बुड्समैन जो है जिसको कि हिंदी में लोकपाल कहा जाता है, तो ये क्या करेंगे?
ये यहाँ पे जो Multi-State Cooperative Societies के अंदर मेंबर्स होंगे तो मेंबर के कंप्लेन को ये यहाँ पे देखेंगे, ये कहा जा रहा है। उसके अलावा देखिए यहाँ पे रिजर्वेशन को लेकर के कहा गया है कि जो, अ, cooperative society होगा उसका जो बोर्ड होगा उसमें एक एक सीट रिजर्व होगा स्केड्यूल कास्ट के लिए, Scheduled Tribes के लिए और महिलाओं के लिए। इसके बाद यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, इसके बाद यहाँ पे कहा जा रहा है कि बहुत सारा आपने देखा होगा कि cooperative society के ऊपर पेनल्टी वगैरह इम्पोज किया जाता है, वो प्रोविजंस को वायलेट करते हैं तो, तो इस बिल के अंदर जो उनके ऊपर मॉनेटरी पेनल्टी इम्पोज किया जाता है तो उसको यहाँ पे इंक्रीज़ करके दिखाया गया है, बढ़ा हुआ mon-, monetary penalty जो है वो अब इम्पोज करने का बात यहाँ पे किया गया है अगर वो कोई नियम का पालन नहीं करते हैं तो। और इन सब के अलावा एक चीज़ यहाँ पे ये कहा गया है कि जो भी इनके द्वारा फाइलिंग की जाती है एप्लीकेशन, डॉक्यूमेंट, रिटर्न वगैरह का, तो वो अब electronic form में किया जाएगा। तो ये सब कुछ की फीचर्स थे इस बिल के अंतर्गत। आई होप आपको ये सब अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप इस पर्टिकुलर बिल के बारे में क्या सोचते हैं, हमें अपना ओपिनियन जरूर बताएँ।